हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रोशन। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं Chandrakala बनाने की रेसिपी। एक ही stuffing से आप तीन रेसिपी इसका बना सकते हैं, Chandrakala, गुजिया और लवंग लतिका। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। हम किस तरीके से बनाते हैं। सबसे पहले हमने एक कप मैदा लिया है। बाहर से क्रिस्पी और खस्ता बनाने के लिए इसमें हम ऑयल का यूज़ कर रहे हैं। आप ऑयल की जगह घी डाल सकते हैं। तो हमने रिफाइंड ऑयल लिया हुआ है। एक टेबल स्पून हमने इसमें डाला हुआ है और हाफ़ टेबल स्पून इसमें हम बाद में ऐड करेंगे। तो पहले मिक्स करने के बाद फिर से हमने इसमें हाफ़ टेबल स्पून ऑयल डाला हुआ है। अच्छी तरह से इसको मिक्स करना है। इसमें गुठली लंग्स बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और मुट्ठी ऐसे दबाएंगे तो आपको लगेगा कि मोयन बिल्कुल परफेक्ट है, ऐसे बंद जा रहा है तो बिल्कुल परफेक्ट है। तो एक कप हमने लिया है पानी और थोड़ा थोड़ा डालते हुए इसका dough तैयार करेंगे। बिल्कुल सख्त आटे का dough तैयार करना है, ज़्यादा नरम नहीं रखना है, तो ज़्यादा इसमें पानी नहीं लगता है। तो ऐसे हम हल्का हल्का डाल रहे हैं और आपको दिखाएंगे कितना इसमें लगा है। तो ये हाफ़ कप भी इसमें नहीं लगता है, देख पा रहे होंगे हाफ़ कप से भी कम लगा है पानी। दो से तीन मिनट के लिए इस तरह से गूंधेंगे और दस मिनट के लिए रेस्ट देंगे और दस मिनट के बाद इसको हम बनाएंगे। ऊपर से हल्का सा ऑयल ऐसे ऊपर से लगा दे रहे हैं। बिल्कुल अच्छा आटा हमने गूंधा हुआ है और ये हमारा बिल्कुल रेडी है बनाने के लिए। तो इसको अब हम साइड में रख लेते हैं और इधर हम चाशनी बना लेते हैं। तो ये हाफ़ कप से थोड़ा सा ज़्यादा हमने चीनी लिया है। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद हो तो आप एक कप डाल सकते हैं। जितना हमने चीनी लिया है उतना ही हम पानी डालेंगे। हाफ़ कप ही हम इसमें पानी ऐड कर रहे हैं। तो चाशनी बनाना है, इसमें ज़्यादा गाढ़ा चाशनी भी नहीं करना है। ऐसे जलेबी जिस तरह से आप बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से चाहिए। दो हमने हरी इलायची भी इसमें ऐड कर दिया है, आप पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने इसमें डाल दिया और चाशनी हमारी बनकर रेडी हो गई है। आप हाथ से भी चेक करके देख सकते हैं, हल्का ऐसे चिपचिपा आप दोनों हाथ के उंगली के बीच लेंगे तो चिपचिपा होना चाहिए, तो बिल्कुल परफेक्ट है। और ठंडा होने के लिए उसको साइड में रख देते हैं और इधर अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो ये हमने आटे का dough ले लिया है और इसे हम चकले पर ले लिए हैं और इसको हम चाकू से कट लगाएंगे ऐसे छोटी-छोटी। आप इसकी बड़ी पूरी भी बेल सकते हैं, आपको जो पसंद हो जिस तरह से आप बना सकते हैं, लेकिन छोटा-छोटा अभी हम फर्स्ट में बेल रहे हैं। तो इस तरह से हमने कट लगा लिया है और इस तरह से चकले पर रखते हुए और इसको बेलेंगे। इसमें ज़्यादा आटा लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको हल्का लगे कि चिपक रहा है तो हल्का ऊपर से सूखा मैदा आप डाल सकते हैं। तो सभी के ऊपर हल्का सा हमने ये सूखा मैदा डाल दिया है, बस इतना ही काफ़ी है, इसमें ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है।
और पूरी ऐसे बारीक अच्छा से पतला सा आपको ये बेलना है और टेढ़ा मेढ़ा हो तो कोई दिक्कत नहीं है। ग्लास या कटोरी ले लें और इस तरह से आप शेप बना सकते हैं। इस तरह से सारे शेप आप बना सकते हैं। पूरी आप लंबे आकार में भी रोटी बेल सकते हैं। एक एक बार में तीन या चार आपके पास ऐसे काटेंगे तो ये बन जाएगा। तो आपको जो आसान लगे आप बना सकते हैं। इधर हम तीन चम्मच ये ले ले रहे हैं चीनी और इसमें हम इलायची तीन डाल दे रहे हैं, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो इसका पाउडर बना लेते हैं। और 200 ग्राम हमने ये खोया लिया है। आप मार्केट से अगर मंगाते हैं तो उसको अच्छी तरह से भूनना पड़ेगा। हमने घर पे इसे बनाया हुआ है और ड्राई फ्रूट्स आपको जो पसंद हो आप डाल सकते हैं। हमने गड़ी और इसमें किशमिश और काजू डाला हुआ है काट करके इस तरह से मिला दिया है। और शुगर पाउडर जो हमने तैयार किया है उसको मिला देते हैं। ये हल्का सा अंदर से मीठा रहता है तो बहुत अच्छा लगता है। तो ये स्टफिंग हमारा रेडी है। इस स्टफिंग से आप लवंग लतिका बना सकते हैं, गुजिया बना सकते हैं, Chandrakala बना सकते हैं। ये तीनों रेसिपी में आपको काम आने वाला है। सभी पूरियाँ हमने बना लिया है, छोटा-छोटा देख सकते हैं। और ये बड़ा भी हमने बनाया हुआ है, इसका हम लवंग लतिका भी बनाने वाले हैं, आपको दिखाएंगे इसी के साथ। तो इस तरह से हम चारों तरफ से पानी सबसे पहले लगा लेते हैं कि दोनों तरफ से चिपकाने में आसानी हो। तो इस तरह से हमने पानी लगा लिया है और चम्मच से ऐसे stuffing रखें, ज़्यादा भी ना रखें कि ये फट जाए। तो ऐसे हमने रख दिया है और फिर से हम पानी लगाते हैं दूसरी पूरी में। इस तरह से चारों तरफ से हमने लगा दिया है और पानी जिधर हमने लगाया हुआ है उधर हम ऐसे रख करके चिपका देते हैं। हाथ से उंगली से ऐसे दबाएंगे तो चारों तरफ से ये चिपक जाएगा। शेप आपको हल्का सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, ऐसे तुरंत एक दो बनाएंगे उसके बाद आपको आ जाएगा। तो ये शेप हम आपको दिखा रहे हैं कैसे करना है। तो इसके ऊपर भी हल्का सा ये पानी लगा लेते हैं तो ऐसे चिपक जाएगा अच्छी तरह से। और ऐसे देख सकते हैं, ऐसे दबाते हुए आपको मोड़ना है, ऐसे नज़दीक नज़दीक ऐसे दबाते जाएं, मोड़ते जाएं। ऐसे देख पा रहे होंगे कैसे हम दबा रहे हैं, दबा करके फिर मोड़ दे रहे हैं। इस तरह से शेप बहुत अच्छा ये बन जाएगा। देख पा रहे होंगे हमने कितना आसानी से इसे बना लिया है। इसी तरह से सारे Chandrakala को हम बना लेते हैं और ये हमारा Chandrakala बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है। और एक जो हमने बड़ी पूरी साइड में रखा हुआ है तो इसमें हम चारों तरफ से सबसे पहले पानी लगा लेते हैं। पानी लगाकर stuffing इसमें ज़्यादा डालेंगे क्यों क्योंकि इसका साइज बहुत बड़ा है, इसलिए इसमें ज़्यादा आएगा stuffing. और एक तरफ से ऐसे हाफ पर मोड़ें, दूसरी तरफ से ऐसे ऐसे साइड में इस तरह से ले जाएं और इस तरह से बीच में stuffing को कर लें और ये, ये किनारे में आपको ऐसे चिपका लेना है। देख पा रहे होंगे कैसे हम चिपका रहे हैं।
पानी लगा हुआ है, ये अच्छी तरह से चिपक जाएगा, खुलेगा नहीं। और ऐसे दूसरी तरफ से पलट करके और दोनों साइड में हल्का सा पानी लगाएं और इसको बीच में ले जाएं, ऐसे ले जाना है और उधर से पलट करके इसके ऊपर रखना है। तो ये देख सकते हैं लवंग लतिका का शेप हमारा बन चुका है और लवंग लतिका इसी तरीके से बनाया भी जाता है। एक लौंग हमने लिया है, इसे सील कर दिया है हमने और ये बिल्कुल परफेक्ट हमारा बन गया है। तो ये हमारा बिल्कुल बनाने के रेडी हो गया है। तो चलते हैं, इधर ऑयल हमने गरम कर लिया है। ज़्यादा ऑयल गरम नहीं करना है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा, और फ्लेम को लो रखना है और बारी बारी से डाल देना है, जितना आ सके उतना। लो फ्लेम पर जैसे जैसे ये सिकेगा ऊपर की तरफ ये आते जाएगा, ऊपर जब आ जाएगा तो इसको पलट लें दोनों तरफ से। ये लो फ्लेम पर आपको सेकना है। घर पे पाँच मिनट में अगर आपको Mawa तैयार करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, झटपट आप खुद से Mawa तैयार कर सकते हैं, बिल्कुल लेट नहीं लगेगा। तो इस तरह से हमने लो फ्लेम पर उलटते पलटते हुए फ्राई कर लिया है और बहुत अच्छा क्रिस्पी हमारा फ्राई हुआ है। और इसको हम निकाल लेते हैं और दूसरा बैच फिर से इसमें हम डाल देंगे, लो फ्लेम पर भी उसको हम सेक लेंगे। इधर चाशनी हमारी ठंडी हो गई है और गरम-गरम जो हमने निकाला हुआ है इसमें हम डाल देंगे। ज़्यादा देर तक नहीं रखेंगे, बस इसको ऐसे अलटते पलटते हुए और चाशनी से हम निकाल लेंगे। ये क्या है, हल्की सी इसमें मिठास रहेगी ऊपर से और अच्छा लगेगा, क्योंकि stuffing भी हमारे इसमें अंदर है, वो भी मीठा है। चाहे तो इसके ऊपर चाशनी डाल सकते हैं और लवंग लतिका को आप चाशनी के अंदर भी रख सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें हमारे चैनल taranoorcooking को, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। आपको देखने में भी लग रहा होगा मैंने तोड़ा और कितना क्रिस्पी है और अंदर से भी stuffing कितना अच्छा है, कमेंट भी कीजिए।